Three, two, one.
अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel Spice of life with Aqsa. I hope कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव सी वीडियो लेकर आई हूँ जो कि हमारी स्किन से रिलेटेड है। तो स्किन की पैम्परिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, स्पेशली इन समर और विंटर में भी इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है, लेकिन समर में हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा ऑयली हो जाती है। तो आज मैं आप लोगों को थ्री स्टेप पे मुश्तमिल कुछ रेमेडी बताने वाली हूँ जो कि आपके स्किन के लिए बहुत ही मुफीद रहेगी। तो आइए चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये रेमेडी फेस के लिए, हैंड्स के लिए और फीट्स तीनों के लिए है। तो हम जो है वो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो में देखते जाइएगा और अपनी स्किन के साथ ज़रूर ये ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले हम जो है वो एक बाउल में cleanser बना लेते हैं जो कि हमारा फर्स्ट स्टेप है। फर्स्ट स्टेप हमारा जो है वो cleanser है। तो cleanser के लिए हमें सबसे पहले जो है वो बेसन ले लेना है। बेसन हमने लिया है एक चम्मच। एक चम्मच बेसन को हमने जो है वो एक बाउल के अंदर ले लेना है। मेक श्योर कि हमारा बाउल ड्राई हो। उसके बाद हमने जो है वो थोड़ा सा दूध इसमें ऐड करना है। अच्छा, मैं जो इस वक्त अप्लाई करने वाली हूँ वो क्वांटिटी हैंड्स के लिए और फीट्स के लिए, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं इतनी ही क्वांटिटी। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा फेस वॉश। फेस वॉश किसी भी कंपनी का हो, फेस वॉश आप लोग कोई सा भी ले सकते हैं। उसके बाद ये तीनों चीज़ें जो है वो हम एक बाउल में लेके अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, बेसन, दूध और फेस वॉश को। तो मैं अब आप लोगों को इसकी क्वालिटीज़ बताती हूँ कि जो हमारा बेसन होता है वो बेसन हमारे जो स्किन के ऊपर ऑयल जनरेट हो जाता है समर्स में, उसको जो है वो कंट्रोल करता है। और मिल्क जो होता है वो आप लोगों को पता है कि आपकी स्किन को सॉफ्ट बना देता है और उसको ग्लो भी करता है। फेस वॉश हमने इसलिए यूज़ किया है कि फेस वॉश में भी सारे ही इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं और फेस वॉश से हमारी स्किन बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। तो अभी आप लोग देख रहे हैं वीडियो में कि मैं जो हूँ अपने हाथ के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। इसी तरीके से आप फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जो चीज़ फेस के लिए हार्मफुल होगी वो मैं वीडियो में मेंशन कर दूँगी। आप लोग आराम से इस इस, इस cleanser को फेस पे, पैरों पे, हाथों पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसको अच्छी तरीके से रब करके वॉश कर लेना और उसके बाद आप रिज़ल्ट देख सकते हैं जस्ट cleanser का ही कि हमने क्लिनजिंग के बाद इतना ज़बरदस्त सा रिज़ल्ट ले लिया। उसके बाद हम स्टेप नंबर टू अप्लाई करेंगे। स्टेप नंबर टू में हमने चावल ले लिया है जिसको हमने पानी में भिगो लिया। उसके बाद हमने बेसन लेना है। अच्छा जी, ये बेसन हमारा हर स्टेप में रहेगा। तो ये उसके बाद हमने लिया है दही और हम जो है वो चावल को अच्छी तरीके से पीस लेंगे। हम पाउडर नहीं बनाएंगे क्योंकि हम स्क्रब यूज़ कर रहे हैं। तो स्क्रब के लिए थोड़ा सा दानेदार यानी थोड़ा सा दरदरा सा होना ज़रूरी है। चावल को हम ले लेंगे, थोड़ा सा पीस के उसके अंदर बेसन और दही को ऐड करेंगे, अच्छी तरीके से उसको मिक्स करेंगे और अपने हाथ पे या फेस के ऊपर स्क्रब कर लेंगे। If you apply on your face, आप अगर अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं तो आप इसको बहुत ज़्यादा हाथ टाइट करके नहीं स्क्रबिंग करेंगे, आप जस्ट लाइट वे में करेंगे। अगर आप हाथ पे करें तो हाथ की स्किन हमारी थोड़ी सी सख्त होती है, तो इसके लिए हमारे पास कोई इशू नहीं है कि अगर हम ज़्यादा इसको रबिंग करेंगे तो it's okay. उसके अलावा आप फेस पे करेंगे तो आप थोड़ा सा हल्के हाथ से अप्लाई करिएगा। उसके बाद हम इसको वॉश कर लेंगे। पाँच मिनट तक हमें ये सारे स्टेप्स को दोहराना है। आप रिज़ल्ट सामने देख सकते हैं कि क्या ज़बरदस्त ही रिज़ल्ट सामने आया है और मेरे हाथ बिल्कुल गोरे गोरे हो चुके हैं। तो आप लोग तो यहाँ पर हमारा रिज़ल्ट आप लोगों के सामने। उसके बाद हमारा जो थर्ड स्टेप है वो मास्क है, उसमें भी बेसन जाएगा सबसे पहले एक चम्मच। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी भी मैं आप लोगों को बताती हूँ कि क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक ही चम्मच मुल्तानी मिट्टी भी इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद जी हम डालेंगे इसमें हल्दी। हल्दी एक चौथाई यानी हाफ से भी हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और एंड में इसके ऊपर डाल देंगे हम मिल्क। मिल्क फ़ौरन ही बहुत सारा नहीं ऐड करना क्योंकि ये मास्क है तो मास्क थोड़ा सा थिक होगा। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और उसके बाद इसको हम मास्क की शक्ल जब तक ये इख्तियार नहीं कर लेता हम इसमें मिल्क ऐड करते रहेंगे। एंड then हमारा जब मास्क बिल्कुल रेडी हो जाएगा उतनी मिकदार में तो हम उसको फिर अपने फेस पे या अपने हाथ पे अच्छी तरीके से अप्लाई कर देंगे। मास्क अप्लाई करने के बाद हम इसको जो है वो ड्राई करने के लिए छोड़ देंगे पाँच मिनट तक, जब तक कि ये ड्राई ना हो जाए। मुल्तानी मिट्टी जो है वो आपकी स्किन को बहुत ठंडक प्रोवाइड करती है क्योंकि आपको पता है स्किन हमारी बहुत ज़्यादा डैमेज हो रही होती है धूप की गर्मी से, या जो है वो हमारी ऑलरेडी यहाँ पर इतना ज़्यादा पॉल्यूशन वगैरह है तो उसकी वजह से वो इसको बहुत ज़्यादा अच्छा रिलैक्स देगा। और बेसन का मैंने आपको फ़ायदा बता दिया है, then milk भी हमें सॉफ्टनेस प्रोवाइड करेगा। तो ये सारी चीज़ें हम जब तक लगा कर रखेंगे जब तक ये सूख ना जाए। सूखने के बाद हमें इसको वॉश करना है और यहाँ पर आपके लिए रिज़ल्ट तैयार है। वाओ, क्या ज़बरदस्त रिज़ल्ट आया था। और लिटरली मेरा हाथ ऐसा फील हो रहा था जैसे बिल्कुल नरम और मुलायम हो चुका है और एक अलग ही जो है वो इस पर वाइटनेस आ चुकी है। जिन लोगों का हाथ डल हो चुका है या वो उनके हाथ पे ब्लैकनेस आ गई है तो वो ज़रूर इस चीज़ को अप्लाई करें। अगर आप फेस पे अप्लाई नहीं करें, सिर्फ हाथ पे अप्लाई करें तो आप इस पर लेमन और थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन फेस के लिए वो अप्लाई नहीं करिएगा। स्किन आप मेरी देख सकते हैं सामने, हाथ का रिज़ल्ट बहुत ही ज़बरदस्त आया है। इसी तरह फेस पे भी आएगा, आप ज़रूर अप्लाई करिएगा। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।